दोस्तों, अगर आपको अपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में ब्लू टिक लगाना है, जो आपके यूजर नेम के आगे ब्लू बैज लगता है, वो अगर आपको ब्लू टिक आपके अकाउंट में भी लगाना है तो आपको पता होगा आपको छह सौ निन्यानवे रुपये हर महीने पे करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने छह सौ निन्यानवे रुपये एक बार पेमेंट कर दिया और उसके बाद आपको लाइफ टाइम तक आपके अकाउंट पर वो ब्लू टिक नजर आएगा। आपने ब्लू टिक एक बार छह सौ निन्यानवे रुपये में ले लिया एक मंथ के लिए, उसके बाद आपको नेक्स्ट मंथ फिर से पेमेंट करना पड़ेगा, नहीं तो आपका ब्लू बैज वहां से हट जाएगा। लेकिन आज की वीडियो में आपको एक ऐसा प्रोसेस बताने वाला हूं जिसमें अगर आप ब्लू टिक लगाना चाहते हैं आपके अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर, तो आपको कोई पेमेंट नहीं करना है। वो इंस्टाग्राम अकाउंट वेरिफिकेशन के बाद आपको ब्लू बैज मिलेगा, यानी कि इंस्टाग्राम टीम आपके अकाउंट का रिव्यू करेगी, आपके अकाउंट का वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद आपको ब्लू टिक आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो प्रोसेस आपको कैसे फॉलो करना है, पूरा प्रोसेस आपको मोबाइल की स्क्रीन पर सिखाऊंगा। बस वीडियो को फुल देख लेना और चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको क्या प्रोसेस करना है और उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि आप बाद में मुझे comment करोगे आपको ही प्रॉब्लम आने वाली है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक करना है, जहाँ पर आपकी फोटो है। अब राइट साइड में थ्री लाइन्स है, इन थ्री लाइन्स पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा टॉप में, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक किया। अब आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल्स का। सबसे पहले आपको बता दूं आपका अकाउंट पब्लिक होना चाहिए, ये नहीं कि भाई प्राइवेट अकाउंट है, प्राइवेट अकाउंट पे कोई ब्लू टिक नहीं लगेगा, तो पब्लिक अकाउंट होना चाहिए। क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल्स पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, इनमें आपको नीचे नीचे आ जाना है। नीचे नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा नीचे से लास्ट सेकंड में, रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन। हमको अपने अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करनी है, तो रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक किया। रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक करते ही हमारे सामने ये फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर शो हो रहा है अप्लाई फॉर instagram verification. हमको सबसे पहले अप्लाई करना पड़ेगा इंस्टाग्राम पर, और यहीं पर शो हो गया verified accounts have blue check marks, blue check marks, blue tick, blue badge, कुछ भी कह लो, मतलब आपके अकाउंट का ब्लू टिक लग जाएगा सामने आपके अकाउंट पर, आपका अकाउंट का वेरिफिकेशन हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा इंस्टाग्राम की तरफ से। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेप फर्स्ट है जहाँ पर लिखा हुआ है कंफर्म ऑथेंटिसिटी। यहाँ पर आपको ऐड वन से two identification documents for yourself और योर बिजनेस। आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे यहाँ पर, जिस मतलब जो मैं आपका नाम हो, मतलब आपके एक तरह से आइडेंटिटी के लिए। तो यहाँ पर यूजर नेम इंस्टाग्राम ने ऑटोमेटिक ले लिया इस फॉर्म में, यूजर नेम आपका आ गया है। अब यहाँ पर आपको फुल नेम में आपका फुल नेम भर देना है, यहाँ पर जो भी आपका फुल नेम है, मेरा नाम राहुल सैनी है तो राहुल सैनी फुल नेम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट टाइप पर क्लिक करते हैं तो डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर है, इनमें से ही आपको अपने डॉक्यूमेंट्स की कॉपी यहाँ पर अपलोड कर देनी है। वो डॉक्यूमेंट्स ही यहाँ पर मान्य होगा एक तरह से जो यहाँ पर लिस्ट में शामिल है। उसके बाद और ऐड फाइल पर क्लिक करके अपने फ़ोन में से उसकी फ़ोटो अपलोड कर देना।
और स्टेप टू में यहाँ पर कंफर्म नोटेबिलिटी, यहाँ पर show that the public figure, celebrity और brand your account represent is the is in the public interest, यानी कि आपको अपने बारे में बताना है। कैटेगरी पर क्लिक करेंगे तो कैटेगरी पर आपके अपने जो अकाउंट है उसकी कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी कि आपका अकाउंट किस कैटेगरी से है। तो बहुत सारी कैटेगरीज है यहाँ पर, तो देख लेना। अगर आप रील्स क्रिएटर मतलब रील बनाते हैं, आप एक तरह से कुछ भी वीडियो बनाते हैं इंस्टाग्राम पर, बस आपका यही काम है, तो आपको डिजिटल क्रिएटर सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर, जिसमें लिखा हुआ है डिजिटल क्रिएटर, ब्लॉगर, इन्फ्लुएंसर, तो यहाँ पर इसमें से सेलेक्ट कर लेना। और कोई कैटेगरी है आपकी न्यूज़ मीडिया, स्पोर्ट्स वगैरह, फैशन, और कोई भी है, उसमें से अपनी कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर कंट्री में आपको अपनी कंट्री डाल देनी है, यहाँ पर किस कंट्री से आप यहाँ पर है कंट्री डाल देना। और ऑडियंस ऑप्शनल यहाँ पर लिखा हुआ है describe the people view follow who follow your account, include who they are, what they are interested in and why they follow you. तो यहाँ पर आपको अपनी ऑडियंस के बारे में डालना है कि कौन लोग हैं जो आपको फॉलो करते हैं और मतलब आपके अकाउंट को लोग फॉलो क्यों करते हैं और आप में वो इंटरेस्ट क्यों, इंटरेस्टेड क्यों है जो आपको फॉलो करते हैं। एक तरह से आप क्या हैं अपने बारे में लिख देना और आपकी ऑडियंस कहाँ की ऑडियंस है जो आपको फॉलो करती है, इंस्टाग्राम पर फॉलो करती है, यूट्यूब पर फॉलो करती है। मतलब हो सकता है अगर आप इंस्टाग्राम पर आपका नया अकाउंट है लेकिन आप फेमस नहीं हो, सकता है यूट्यूब से आपकी ऑडियंस जानती हो आपको, और फेसबुक से जानती हो, या फिर और भी कोई अदर प्लेटफॉर्म में वेबसाइट है जहाँ से आपको जानती हो, तो यहाँ पर लिख देना है कि आपकी ऑडियंस आपकी कौन कहाँ से आपको फेमस मतलब फॉलो करती है। दूसरा है पर also known as optional, list all the names the person और ऑर्गेनाइजेशन योर अकाउंट। मतलब आपको यहाँ पर एक ऐसा नाम डाल देना है जैसे आप, भाई मेरा नाम तो राहुल है, लेकिन हो सकता है जो ऑडियंस है वो मुझे फेसबुक पर किसी दूसरे नाम से जानती हो, या फिर यूट्यूब पर किसी दूसरे नाम से जानती हो, या फिर कोई मेरा प्रोडक्ट है, कोई ब्रांड है मेरे नाम से जिसका जो मैं बिजनेस करता हूँ मान लो, तो मेरे नाम से कोई ऑर्गेनाइजेशन है या फिर कोई मैं बिजनेस का कोई कंपनी है मेरे नाम से जिसकी वजह से लोग मुझे जानते हैं, उस दूसरे नाम को यहाँ पर डाल देना है। चाहे आपका चैनल, यूट्यूब का चैनल नेम हो या फिर फेसबुक का कोई चैनल नेम हो या फिर इंस्टाग्राम पर कोई दूसरे नाम से जानती हो, किसी का भी दूसरा नेम हो जिससे आपको पब्लिक जानती हो, वो नाम आपको यहाँ पर डाल देना है। अब यहाँ पर नीचे है लिंक्स, एक दो तीन चार, यहाँ पर जो लिंक्स है आपको लिंक्स डाल देना है कि भाई आपके, आपको जो आप कहाँ पर फेमस हैं, एक तरह से यूट्यूब पर कोई वीडियो वायरल होती हुई है आपकी, या फिर फेसबुक पर आप वीडियोस डालते हैं, या फिर कोई वेबसाइट का लिंक है जहाँ से ऑडियंस आपकी आपको जानती है, उन वीडियोज़ का लिंक आपको डाल देना है, फिर कोई चैनल का लिंक डाल देना है, या फिर कोई आपका कोई आर्टिकल वगैरह कहीं पर वेबसाइट में आया था, या फिर किसी भी तरह का लिंक डाल देना है जहाँ से एक, एक तरह से इंस्टाग्राम को आप बता सकें कि भाई मैं इस तरह से यहाँ पर फेमस हूँ, पब्लिक मुझे यहाँ से जानती है। इतना सब करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर शो हो रहा है we will only use the information you submit to determine if your account meets our verification criteria. यानी कि इंस्टाग्राम टीम के पास ये फॉर्म पहुंच जाएगा जब वो आपके अकाउंट का रिव्यू करेगी, डिटेल दी आपने, इनको चेक करेगी, लिंक वगैरह सभी को चेक करेगी, कौन कौन से आपके अकाउंट है, आपके नेम वगैरह सभी को, डॉक्यूमेंट्स को सभी को रिव्यू करेगी, तब जाकर आपका वो चेक करेगी कि आप अकाउंट पर ब्लू टिक के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं है।
वो एक तरह से डिसाइड करेंगे इस चीज़ को। आप खुद नहीं बता सकते भाई मैंने आपको बता दिया कि मुझे Instagram Par Blue Tick मिलेगा नहीं मिलेगा, मैं नहीं बता सकता। इंस्टाग्राम टीम चेक करके आपको बताएगी कि आपको ब्लू टिक मिलना चाहिए या फिर नहीं मिलना चाहिए। मिलना चाहिए होगा तो आपको वो प्रोवाइड करा देंगे, नहीं तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और Instagram Par Blue Tick लेने के लिए ना ही कोई फॉलोअर्स की लिमिट है, ना ही कोई मतलब ऐसी कोई लिमिट है कि भाई आपको ये सब तो क्राइटेरिया कंप्लीट करना है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर आप इनको सबमिट कर देना, इंस्टाग्राम खुद चेक करके आपको बता देगी क्या क्या चीज़ आपके मतलब कंप्लीट है, क्या अधूरी है, सब कुछ आपको चेक करके आपको ब्लू टिक मिल जाएगा। तो ये प्रोसेस है Instagram Par Blue Tick लेने का फ्री में। ये ब्लू टिक मिलेगा फ्री में और ये लाइफ टाइम रहेगा जब आपको मिल गया एक बार तो ब्लू टिक हमेशा रहेगा, ना ही कोई एक रुपया भी देना पड़ेगा इसके लिए, बिल्कुल फ्री रहेगा। तो ये अगर आपको मिल गया तो आपके लिए बहुत बेनिफिट है। तो ये प्रोसेस है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा और वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।